दोस्तों, जब भी आपको HRMS में किसी डॉक्यूमेंट, किसी ए पी आर या किसी ऑफिस ऑर्डर या किसी पीएफ पर आपको साइन करना होता है तो आपका डिजिटली साइन नहीं हो पाता है, क्योंकि जब भी आप साइन करते हो तो जहाँ भी साइन विंडो खुल के आती है तो या तो उसमें कोई भी टोकन नहीं दिखाता है या फिर जब कोई टोकन दिखाता है तो सिर्फ दो टोकन दिखाता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप HRMS में कैसे किसी ऑफिस ऑर्डर, किसी पीएफ या किसी ए पी आर पर कैसे अपना डिजिटली साइन करें। दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखना है, तभी आप पूरा जान पाओगे कि आप digital signature किस तरीके से कर सकते हो। दोस्तों, मैं हूं रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jorwal tech पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आप मेरे YouTube channel पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी वाले आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली सारी वीडियोज़ मिल सके आपको सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कैसे हम डिजिटली सिग्नेचर करेंगे। जैसा कि मैंने इंट्रो पार्ट में बताया, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि HRMS में हम किसी भी डॉक्यूमेंट, ए पी आर या पीएफ पर किस तरीके से डिजिटली साइन करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपके पास अपना डीएससी टोकन होना चाहिए। ये जैसे मेरा टोकन है तो आपके पास भी अपना डिजिटली सिग्नेचर टोकन होना चाहिए। तो चलिए अब देखते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। दोस्तों, जब भी हम कहीं पे digital signature करते हैं HRMS के किसी भी डॉक्यूमेंट में, तो हमारे सामने सिग्नेचर की ये वाली विंडो खुल के आती है आफ्टर डिजिटली साइन पे क्लिक करने के बाद। तो इस विंडो में हमारे पास यहाँ पे हमें टोकन सेलेक्ट करना रहता है। अब यहाँ पे देखिए हमें सिर्फ दो टोकन दिखाई दे रहे हैं या फिर आपको यहाँ पर कोई भी टोकन दिखाई नहीं देगा। तो उस कंडीशन में हम किस तरीके से अपने डॉक्यूमेंट या अपनी ए पी आर या अपने पीएफ या किसी भी ऑफिस ऑर्डर पे साइन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सिर्फ दो यहाँ पे देखिए सिर्फ दो टोकन दिखाई दे रहे हैं और आपका टोकन यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। तो अभी आपका इसमें फ़िलहाल digital signature नहीं हो पाएगा। तो इस समस्या को सॉल्व करने के लिए आपको इस स्क्रीन को क्लोज कर देना है। करने के बाद आपको इस हेल्प वाले ऑप्शन पर जाना है। जैसे ही आप हेल्प पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा डीएससी यूज़र मैनुअल, इस पे आप क्लिक करेंगे। इस यूज़र मैनुअल में आपको यहाँ पर एक डीएससी सिग्नेचर का जो ऐप है उसका लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसे जस्ट आप कॉपी कर सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। जस्ट आपको इस लिंक को कॉपी करना है या आप इसको डायरेक्ट क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपके इस तरीके से खुल के आएगा। यहाँ से आपको ये कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद एक नई टैब खोलनी है और वहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद जैसे ही आप क्लिक करोगे आपका ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। आपको इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर रखा है, इसलिए मैं इसे कैंसिल कर दे रहा हूँ। जैसे ही इस सॉफ्टवेयर को आप इंस्टॉल करोगे तो ये आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा और आपको यहाँ पे सर्च करना है ई एम ब्रिज, तो ये वाला ऐप आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये ऐप आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा और दोस्तों इसकी स्टेटस यहाँ पे रनिंग होनी चाहिए, ठीक है। आप या इसको यहाँ से अगर अगर ये रनिंग नहीं है तो आप यहाँ इसको रिफ़्रेश कर सकते हैं जिससे ये रन हो जाए, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हम इसे क्लोज कर देते हैं और आते हैं हमारे माई कंप्यूटर पर। आपको अपने सिस्टम में माई कंप्यूटर खोल लेना है और अपना टोकन आपके लैपटॉप या पीसी जिसमें भी आप कर रहे हैं वो वहाँ पर आपको लगा देना है। जैसे ही आप टोकन लगाएंगे आपके सामने इस तरीके से एक अलग से ड्राइव आ जाएगी। इस पर आपको डबल क्लिक करना है और आपका टोकन आपने अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों आपने ऑलरेडी आपका टोकन सिस्टम में इंस्टॉल कर रखा है तो आपको इसे दोबारा से करने की आवश्यकता नहीं है। मैंने फ़िलहाल नहीं कर रखा है तो इसलिए मैं आपको करके बता देता हूँ। उसके बाद इसे फिनिश कर देना है। ये टोकन हमारा इंस्टॉल हो चुका है। दोस्तों आपने अभी तक आपका डीएससी का पिन चेंज नहीं किया है तो प्लीज़ आपको एक बार अपना डीएससी का पिन चेंज कर लेना है, जिससे कि आपका digital signature करने में कोई एरर नहीं आए। उसके बाद आपको अपने वापस से HRMS पे आना है और आपको इस डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप जब क्लिक करेंगे तो, तो आप अपने डैशबोर्ड पे आ जाएंगे और फिर से आपको अपने उस डॉक्यूमेंट पे जाना है जहाँ पर आपको साइन करना है। तो आपको जैसे ए पी आर पे साइन करना है तो आप ए पी आर पे जाइए, जिस भी ए पी आर पे करना है उसको सेलेक्ट कीजिए। ये सब पे लागू होगा। आप इसे किसी ए पी आर पे या पी एफ पे या ऑफिस ऑर्डर पे जहाँ पे भी करना है प्रोसीजर सेम रहेगा। तो देखिए जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका टोकन दिखाने लग जाएगा, ठीक है। ये आपका अपना खुद का रहेगा, किसी जिस भी कंपनी के नाम से होगा उस कंपनी का टोकन आपको यहाँ पे दिखाएगा। दिखाने के बाद आपको इस टोकन को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद ये सर्टिफिकेट में आपका नाम शो करने लग जाएगा और यहाँ पे आपको आपके डीएससी टोकन का पासवर्ड डालना है, ना कि आपको अपना HRMS का पासवर्ड डालना है। आपको अपना डीएससी का जो भी टोकन है उसका पासवर्ड आपको इसमें डालना है। तो इस तरीके से पासवर्ड डालने के बाद आपको डिजिटली साइन करना है। करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट साइन हो जाएगा और उसे जहाँ भी जाना होगा वो चला जाएगा। तो दोस्तों HRMS में किसी भी डॉक्यूमेंट में आप इस तरीके से साइन कर सकते हो। I hope दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव होगा और पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। ऐसी ढेर सारी वीडियोज़ मैं आपके सामने लाता रहूँगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।